Hello and welcome back to my channel friends. आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं न्यू डिज़ाइन के अबायाज एंड बुरखे। तो हम जा रहे हैं lal masjid रोड जो है शिवाजी नगर में, एंड यहाँ पे हम लोग एक्सप्लोर करने वाले हैं स्पेशली एक डेडिकेटेड बुरखे वाली गली। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे ताकि आपको सारे डिटेल्स मैं यहाँ पे सही सही से बता सकूँ। जाते जाते मुझे ये आमीनी दिखाई दी और यहाँ पे मुझे पता चला कि अरे भाई ये तो आम का सीज़न आ गया है। आपने मेरा आम का व्लॉग तो देखा ही होगा जो मैंने लास्ट ईयर बनाया था। अगर आपने नहीं देखा है तो वो अभी भी मेरे चैनल पर है, जाकर चेकआउट कर ले। लास्ट वीक भी मैंने इसी स्ट्रीट के ये दो दुकानें रहमत हॉल एंड बरकत हॉल के डिज़ाइंस एक्सप्लोर किए थे। अगर आपने वो ब्लॉग नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देखिए, वो भी मेरे चैनल पर है एंड काफ़ी अच्छा कलेक्शन है। यहाँ पर हम पहुँच गए हैं लाल बाज़ार बुरखा ट्रेडर्स एसोसिएशन। क्या आप देख सकते हो, ये है lal masjid की गली, यहाँ है हमारा lal masjid. यहाँ पे रेड बिल्डिंग दिखाई दे रही है, ये है lal masjid and this is the association. यहाँ पे ऐसा बोर्ड आपको दिख जाएगा, आप गूगल मैप से आप सर्च करके इस गली में आ सकते हो। इस गली की एक खास बात मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे बार्गेनिंग चलता है एंड यहाँ पे आपको हर रेंज के बुरखे फ्रॉम स्टार्टिंग 500 से 5000 रुपीज़ के बुरखे भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। हर एक दुकान में आपको different variety and different design of बुरखे ही बुरखे दिखाई देंगे। चलिए हम लोग और आगे चलकर और एक्सप्लोर करते हैं। इवन यहाँ पे आपको बुरखे के दुपट्टे वाली दुकानें भी यहाँ पे जो स्टॉल्स होते हैं उसकी भी डेडिकेटेड दुकानें यहाँ पे दिख जाएंगी। हर दुकान में आपको एक से बढ़ के एक डिज़ाइन दिखाई देगा। आपको मैं हर डिटेल इस वीडियो में विद द प्राइस एक्सप्लेन कर दूंगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरीके के शॉपिंग एंड ट्रैवलिंग व्लॉग्स मिलते रहे। तो हम जा रहे हैं ये वाली दुकान जिसका नाम है ज़ैनब बुटीक एक्सप्लोर करने के लिए। यहाँ पे देखिए द वेरी फर्स्ट abaya मुझे बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा सच मानो इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छा लगा मुझे। ये फ्रंट ओपन है, यहाँ पे देखिए बटन्स आपको इस तरीके के बुरखे मुझे बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि ये बहुत ही इजीली वेरेबल होते हैं। अगर आप शादियों में जा रहे हो एंड आप हैवीली ड्रेस्ड हो एंड आपके बुरखे यू नो अगर टाइट एंड फुली पैक्ड हो गए तो आपको बहुत ही अनकंफर्टेबल होगा। तो ये बहुत ही ईजी एंड बहुत अच्छा दिखने वाला burqha था। एंड इसके बाजू में ये वाला भी और एक burqha, यहाँ पे इसका हैंड में अम्ब्रेला स्लीव्स थे एंड यहाँ पे इसका थोड़ा सा फ्रंट में कुछ काम दिया गया था। एंड ये है और एक न्यू डिज़ाइन। ऐसे न्यू डिज़ाइन के बुरखे मुझे बहुत ही प्यारे लग रहे थे। This was grey and Somewhat like you know black and blue shade में ऐसा दिख रहा था। यहाँ की लाइटिंग थोड़ी डिफरेंट थी इस दुकान की, इसलिए शायद प्रॉपर कलर कैप्चर नहीं हो पाया है कैमरे में, but trust me that was really very good. इस दुकान की I tell you collection बहुत अच्छी थी। 1900 के रेंज में है। आफ्टर बार्गेन आपको 1400 तक भैया कर देंगे बता रहे थे। यहाँ पर देखिए आपको हर कलर में हर डिज़ाइन में burqha दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पे देखिए every colour and every design and इसको नज़दीक से भी आपको मैं दिखा देती हूँ। इन बुरखों के साथ dupatta भी साथ में अवेलेबल है एंड विदाउट दुपट्टे वाले बुरखे भी अवेलेबल है। यहाँ पे नज़दीक से देखिए इसका काम किया हुआ, ये स्टिकिंग वाले कुछ स्टोन्स थे यहाँ पे एंड ये वाले देखिए यहाँ पे भी स्टिकिंग वाला ही काम है, बहुत ही अच्छा है। एंड ये वाला again this is so pretty. पता नहीं मुझे ऐसे कलरफुल बुरखे क्यों पसंद आ रहे थे। This is again a front open वाला एंड इसके बाजू ये स्लीव्स में देखिए ज्योमेट्रिकल प्रिंट दिखाई दे रहा था। And again this pink colour, pink है या क्या कलर है ये, बहुत ही बहुत ही प्यारा लग रहा था। This is also front open. मुझे फ्रंट ओपन के बुरखे बहुत अच्छे लगते हैं, ईजी टू वेयर लगते हैं। I know एक ज़माने में ये आउटडेटेड था, बट then मुझे ऐसे ही बुरखे पसंद आते हैं जो फ्रंट ओपन होते हैं, so that you can wear it easily and remove it easily. And यहाँ पे देखिए फुल पैक वाले भी बुरखे आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। देखिए यहाँ पे ऐसे मैक्सी टाइप के, गाउन टाइप के बुरखे, ये वाला burqha भी बहुत फैंसी था। न्यू ब्राइड्स के लिए ऐसा वाला burqha बहुत ही ज़्यादा कुछ ढाई हज़ार के रेंज में था। एंड सच मानो this was really looking very pretty, specially for the young girls and the brides. यहाँ पे देखिए आपको ऐसे दुपट्टेज भी मिल जाएंगे जिसको आप अपने बुरखे पे स्टाइल कर सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो ऐसे वाले स्टाइल करने में। इस दुकान का नाम है ज़ैनब बुटीक। याद रखना फैंसी इंपोर्टेड अबायाज यहाँ पे मिलते हैं। जैसे ही आप इस एसोसिएशन में घुसोगे अंदर एंड इसी सलमा burqha सेंटर के बिल्कुल ही बाजू आपको ये ज़ैनब बुटीक दिखाई दे रहा है। बहुत सी बहुत ही छोटी सी दुकान है बट ट्रस्ट मी वैरायटी बहुत अच्छी है। एंड ये है उसके आगे वाली एक दुकान, यहाँ भी वैरायटी मुझे बहुत ही प्यारी लग रही थी। एंड यहाँ पे ये वाली दुकान में मुझे ये वाला burqha अट्रैक्ट कर गया था। It was not looking like a burkha but it was looking like a gown. यहाँ पे देखिए white and pink and pink, मैं सब कलर को पिंक ही बताती हूँ। I don't know, I don't know to find the colours, please मुझे हेल्प आउट करे कलर्स सही से बताने में। एंड चलिए आगे चलते हैं और भी। इस स्ट्रीट में ज़्यादातर दुकानों में आपको तैयार रेडीमेड बुरखे ही मिलेंगे। यहाँ पर देखिए ये वाला अम्ब्रेला स्लीव्स, पता नहीं इसको क्या स्लीव्स, बटरफ्लाई स्लीव्स कहते हैं, बटरफ्लाई स्लीव्स वाला बुरखा एंड कलरफुल बुरखे। बट आपको कई सारे ऐसे दुकानें भी मिलेंगी जो आपके कस्टमाइज बुरखे बनाएंगे, जो आपका मेजरमेंट लेकर बुरखे बनाएंगे। तो यहाँ पे ध्यान रखें, बार्गेन चलता है एंड बार्गेन ज़रूर कीजिए। Okay, from the price they quote you, you will be loving this place. Next time आप ज़रूर इस स्ट्रीट को एक्सप्लोर करोगे। I know that commercial street में भी बहुत सी अबायास की दुकानें हैं, but then they charge you so much. आप यहाँ पर आइए, उसी के जैसी कॉपीज़ मिलेंगे आपको, फर्स्ट कॉपीज़, एंड बहुत ही प्रिटी बुरखे मिलते हैं इस गली में। यहाँ पे देखिए हर दुकान में वैरायटी आपको डिफरेंट दिखाई दे रही है, कलरफुल में। एंड दिस, यहाँ पे ये ग्रीन एंड ब्लैक मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। And then this pink colour, okay okay pink है ये, I don't know which colour, चलो जाने दो, कलर्स की तो मैं बात ही नहीं करती बिकॉज मुझे कलर्स ही नहीं आते समझ। ओके, यहाँ पे जितनी मेरी नज़र आगे तक जा रही है वहाँ तक भी ये बुरखों की दुकान है। एंड अगर मैं इसको एक्सप्लोर करूं तो आज ही रात हो जाएगी एंड ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो मैं यहाँ से चलती हूँ, चलते चलते आपको रिटर्न में भी जो बुरखे की दुकान दिखाई दे रही है दिखा देती हूँ। तो याद रखें यहाँ पर आने का तरीका है, नियरेस्ट बस स्टॉप है shivajinagar bus stop एंड वहाँ से आप गूगल में डाल लीजिए lal masjid एंड आप यहाँ पर आसानी से पहुँच जाओगे। अगर आप टू व्हीलर से आ रहे हो तो और भी अच्छा है, आप यहाँ गली में भी आपकी टू व्हीलर ला सकते हो। एंड यहाँ पर है मस्जिद की एंट्री, बैक साइड की मस्जिद की एंट्री। एंड यहाँ पर देखिए ऐसे छोटे मोटे स्टॉल्स वाली भी दुकानें दिख रही है। तो चलिए और एक बार मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरीके के मार्केट अपडेट्स, आपको न्यू न्यू शॉपिंग अपडेट्स मिलते रहे, आपको न्यू न्यू ट्रैवल अपडेट्स मिलते रहे। जहाँ भी मैं जाऊँगी वहाँ का सारा अपडेट दे दूँगी। Bye for now.